तो deled 2022 को लेकर बड़ी खबर यहाँ पर निकल कर आ रही है, जो कि हम आपको बताएँगे। अगर आपको स्कॉलरशिप को लेकर कोई समस्या हो तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, तो वीडियो कंप्लीट देखते रहेगा। अगर आप डीएलएड के प्रशिक्षु हैं, इस बार डीएलएड में एडमिशन लिए हैं तो वीडियो कंप्लीट आप लोग अवश्य देख लीजिएगा। चलिए बात करते हैं कि डीएलएड को लेकर क्या बड़ी खबर निकल कर आ रही है, उसकी स्कॉलरशिप समस्या को लेकर क्या बड़ी खबर आ रही है। बट उससे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। हम आपके शिक्षक बनने की जर्नी को काफ़ी आसान कर देगा ये चैनल, तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
बात करने वाले हैं SUPERTET के लिए बेस्ट बुक जो कि चक्षु पब्लिकेशन द्वारा लॉन्च की गई है और ये बुक बिल्कुल नवीनतम पाठ्यक्रम पे आधारित है, जिसमें 5000 से अधिक आपको बहुविकल्पीय प्रश्न देखने को मिलेंगे। संपूर्ण अध्याय और थ्योरी भी आपको इस बुक में देखने को मिलेगी। चार माह की समसामयिकी के साथ 2019 और 2018 के हल प्रश्न पत्र भी आपको इसमें देखने को मिल जाएँगे। इस बुक में काफ़ी सारी चीज़ें आप लोग ऐसी नोटिस करेंगे जो कि आपको बहुत ही कम बुक में आपको देखने को मिलेंगी, जैसे कि ये चार्ट हो गया जिस, जिसमें इतने अच्छे तरीके से चार्ट में समझाया हुआ है कि कौन से चैप्टर से किस ईयर में कितने प्रश्न पूछे गए थे, कितने मार्क्स के प्रश्न पूछे गए थे, सारी जानकारी आपको इसमें देखने को मिल जाएगी। बिल्कुल अच्छी तरीके से ये बुक डिजाइन की गई है। आप इस बुक की विषय सूची भी देख सकते हैं, इसमें सारी चीज़ें आपको उपलब्ध मिल जाएँगी। साथ में आपको बता दूँ, इसमें काफ़ी अच्छी तरीके से इसमें हल प्रश्न पत्र भी दिए गए हैं पिछले सालों के। और फाइनली मैं ये भी ऐड कर दूं कि SUPERTET की स्टडी गाइड के साथ इनका प्रैक्टिस सेट भी आता है, जिसको आप किसी भी ऑफलाइन मार्केट से खरीद सकते हैं या फिर ऑनलाइन मार्केट से भी ले सकते हैं। ऑनलाइन लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया गया है।
तो जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे और आप लोगों में से ही काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि मतलब deled 2022 का स्कॉलरशिप की लास्ट डेट क्या है। तो आप जैसा कि स्क्रीन पर भी देख पा रहे होंगे और जानते भी होंगे कि 10 जनवरी 2022 तक जिन लोगों ने भी स्कॉलरशिप का फॉर्म नहीं भर पाया था वो भर सकते हैं। फिर से यहाँ पर डेट जो है बढ़ा दी गई है। जिन छात्रों ने दाखिला लटके रहने या रिजल्ट न आने के कारण छात्रवृत्ति के लिए आवेदन नहीं कर सके वह 10 जनवरी 2022 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। शैक्षणिक सत्र 2021-22 की दसमोत्तर कक्षाओं को प्रतिपूर्ण के लिए तीसरी बार आवेदन की तारीख बढ़ाई गई है। तो जी हाँ दोस्तों, तीसरी बार आवेदन की तारीख बढ़ाई गई है। और ये भी मैं आपको बता दूं, जो लोग डीएलएड में एडमिशन लिए, काफ़ी लोग वहाँ पर कमेंट कर रहे थे कि हमारे आधार कार्ड में चेंजिंग है, आधार कार्ड में नाम गलत है, तो उसकी वजह से नहीं हो पा रहा। तो अब आप जाकर चेंज करवा के बिल्कुल आराम से जो है आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं और जल्द से जल्द फिलअप कर लीजिए। जितना जल्द फिलअप कर लेंगे आपके लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि 3 दिन में फाइनल प्रिंट आउट निकलता है और फाइनल प्रिंट आउट निकलने के बाद आपको फाइनल प्रिंट आउट में जो फोटो कापी मांगी रहती है वो फोटो कापी लगाकर आपको कॉलेज में भी सबमिट करना होता है। काफ़ी नए बच्चों को ये चीज़ें नहीं पता होती और नहीं कॉलेज में सबमिट करते हैं, उसकी वजह से उनकी स्कॉलरशिप नहीं आती है। तो इस बात का आप लोग खास ध्यान रखिएगा कि आप लोग जो फाइनल प्रिंट आउट निकलवाएंगे उसमें कुछ दस्तावेज लगेंगे और उसमें आपकी सिग्नेचर होगी और उसको जाकर आपको कॉलेज में भी सबमिट करना होता है। और यहाँ पर भी देख सकते हैं वही चीज़ें लिखी हैं, 10 जनवरी 2022 तक जो है आप आवेदन कर सकते हैं scholarship dot U P dot G O V dot in पर जाकर, ठीक है।
आप वेबसाइट यूपी स्कॉलरशिप लिखेंगे, वेबसाइट का नाम आ जाएगा सबसे ऊपर, गूगल पर आप जैसे ही लिखेंगे आ जाएगा और उस पर जाकर आप रजिस्ट्रेशन करके आप अपना आगे का फॉर्म फिलअप कर सकते हैं या फिर इस किसी भी साइबर कैफ़े पर जाकर करवा सकते हैं। उम्मीद है आपको स्कॉलरशिप को लेकर सारी समस्या दूर हो गई होगी। अभी भी कोई समस्या हो आप कमेंट बॉक्स में लगातार पूछ सकते हैं, हम आपको ज़रूर रिप्लाई करेंगे। और साथ में आपको बता दूं, अगर अभी तक आपने telegram हमारा नहीं ज्वाइन किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पर डेली बेसिस पे आपको न्यूज़पेपर की कटिंग भी पोस्ट की जाती है और भी काफ़ी चीज़ें पोस्ट की जाती हैं। तो अगर नहीं ज्वाइन किए हैं telegram तो ज़रूर से जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा। तो बस आपको यही अपडेट थी, उम्मीद है पसंद आई होगी। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।